एक वृत्त की त्रिज्या 7 सेंटीमीटर है और त्रिज्यखंड का कोण 90 डिग्री है। वृत्त के लघु त्रिज्यखंड के चाप की लंबाई तथा उसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। पाई बराबर बाईस बटा सात लेना है। तो यहाँ हमें मिला है वृत्त की त्रिज्या आर बराबर है 7 सेंटीमीटर और त्रिज्यखंड का कोण अर्थात थीटा का मान 90 डिग्री है। हमें त्रिज्या आर 7 सेंटीमीटर प्रश्न में दी है और त्रिज्यखंड का कोण जो कोण केंद्र पर अंतरित है वो थीटा का मान 90 डिग्री है। अब हम जानते हैं कि त्रिज्यखंड के चाप की लंबाई L बराबर होता है, सूत्र है पाई आर थीटा बटे 180। हमारा सूत्र क्या है कि चाप की लंबाई L बराबर पाई आर थीटा बटे 180। पाई का मान हमको बाईस बटा सात लेना है तो पाई बाईस बटा सात लिख देंगे। आर बराबर है सात, सात सेंटीमीटर और थीटा है 90 डिग्री। मान रखने से L का मान हो जाएगा बाईस बटा सात इंटू सात इंटू नब्बे बटे तीन सौ साठ। कैलकुलेट किया, कैलकुलेट करने से ये मान आता है 11 सेंटीमीटर। इसलिए त्रिज्यखंड के चाप की लंबाई है 11 सेंटीमीटर। अब वृत्त के त्रिज्यखंड का हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो क्षेत्रफल क्या होगा? क्षेत्रफल का सूत्र है त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ए बराबर होता है एक बटा दो एल इंटू आर। सूत्र हम देख चुके हैं हमारी थ्योरी में। तो ए बराबर एक बटा दो एल इंटू आर में हमारा एल का मान कितना हमने निकाला है 11 सेंटीमीटर। एल हम रख देंगे 11 सेंटीमीटर, आर हमारा है 7 सेंटीमीटर। इन मानों को रखने से ए बराबर हो गया एक बटा दो इंटू ग्यारह इंटू सात, अर्थात मान हो गया सतहत्तर बटा दो, जो होता है अड़तीस पॉइंट पाँच वर्ग सेंटीमीटर। इसलिए वृत्त के त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल अड़तीस पॉइंट पाँच वर्ग सेंटीमीटर है। दी गई आकृति में ABC एक त्रिभुज है जिसकी एक भुजा 20 सेंटीमीटर है। त्रिभुज के प्रत्येक शीर्ष से 10 सेंटीमीटर त्रिज्या के चाप खींचे गए हैं। छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। पाई बराबर तीन पॉइंट एक चार व अंडर रूट तीन बराबर एक पॉइंट सात तीन लीजिए। हमें एक चित्र मिला है। यहाँ चित्र में ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज है, उसकी प्रत्येक भुजा 20 सेंटीमीटर की है। इसके शीर्ष बिंदु ए, बी और सी से जो चाप काटे हैं उनमें से प्रत्येक चाप की जो त्रिज्या है वो 10 सेंटीमीटर की है। अर्थात जो ए बिंदु से हमने चाप बनाया, उसकी त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है और बी बिंदु से चाप बनाया, उसकी चित्र, उसकी त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है। सी बिंदु से जो चाप बनाया उसकी त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है। तो तीन चाप जो बने हैं वो ए बी सी बिंदु से चित्रानुसार हैं। अब जो त्रिभुज का हिस्सा रह गया, अर्थात जो छायांकित भाग है, हमने येलो कलर में, पीले रंग में दर्शाया है, हमें उसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो यहां हम देखते हैं कि त्रिभुज समबाहु त्रिभुज है, इसकी भुजा ए बराबर है 20 सेंटीमीटर। समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा समान होती है, भुजा ए बराबर 20 सेंटीमीटर है, प्रश्न में दिया गया है। तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल हम जानते हैं अंडर रूट तीन बटे चार भुजा का स्क्वायर, ये समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है। तो समबाहु त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर अंडर रूट तीन बटा चार बीस का स्क्वायर होगा। यहाँ भुजा है 20 सेंटीमीटर, इसलिए ए का मान हमने रख दिया 20, तो क्षेत्रफल हो गया अंडर रूट तीन बटा चार भुजा स्क्वायर, अर्थात अंडर रूट तीन बटा चार बीस का स्क्वायर। कैलकुलेट करें तो अंडर रूट तीन का मान हम लेते हैं एक दशमलव सात तीन और मान आता है एक दशमलव सात तीन बटे चार गुणा बीस गुणा बीस, अर्थात मान हो गया एक सौ तिहत्तर वर्ग सेंटीमीटर। तो पूरे त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है ए बी सी का क्षेत्रफल, वो एक सौ तिहत्तर वर्ग सेंटीमीटर के बराबर है। अब हम देखते हैं कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण जो है वो 60 डिग्री का होता है। तो जो त्रिज्यखंड बने हैं वो उनके प्रत्येक के क्षेत्रफल समान होंगे, तीनों त्रिज्यखंडों के क्षेत्रफल समान होंगे। उनमें केंद्र पर अंतरित कोण 60 डिग्री का होगा और आर का मान जैसा प्रश्न में प्रश्न में हमें दिया है 10 सेंटीमीटर होगा। 10 सेंटीमीटर त्रिज्या के चाप खींचे हैं। तो यहां प्रश्नानुसार हम देखते हैं कि चूंकि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण 60 डिग्री का होता है और इसलिए तीनों त्रिज्यखंडों के क्षेत्रफल समान होंगे। यहाँ जो त्रिज्यखंड सी से बना है, त्रिज्यखंड बी से बना है और त्रिज्यखंड ए से बना है, उन तीनों के क्षेत्र क्षेत्रफल समान होंगे। क्षेत्रफल कितना होगा? तीनों का क्षेत्रफल होगा तीन गुणा पाई आर स्क्वायर थीटा बटे 360। आर का मान क्या होगा? जो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर थीटा बटे 360, क्योंकि तीन त्रिज्यखंड हैं तो हमने यहां इसको तीन से गुणा कर दिया। अब तीनों समान हैं। अब हम देखते हैं कि त्रिज्या है 10 सेंटीमीटर अर्थात आर है 10 सेंटीमीटर और कोण प्रत्येक का 60 डिग्री है। थीटा का मान हम ले लेंगे 60। कैलकुलेट करते हैं, मान रखने पर तीन गुणा बाईस बटे सात आर स्क्वायर अर्थात 10 का स्क्वायर गुणा 60 बटे 360। तो तीनों त्रिज्यखंडों का क्षेत्रफल आता है, कैलकुलेट करते हैं तो ये मान आता है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर स्क्वायर। कैलकुलेट करने से ये मान आता है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर स्क्वायर। अब त्रिभुज का क्षेत्रफल है, एबीसी का क्षेत्रफल है 173 वर्ग सेंटीमीटर और तीनों त्रिज्यखंडों का क्षेत्रफल है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल कैसे ज्ञात करेंगे? हम त्रिभुज के क्षेत्रफल में से तीनों त्रिज्यखंडों के क्षेत्रफल को घटा देंगे। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल हो गया त्रिभुज का क्षेत्रफल माइनस तीनों त्रिज्यखंडों का क्षेत्रफल, अर्थात एक सौ तिहत्तर माइनस एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर स्क्वायर। जो कैलकुलेट करते हैं तो घटाने से आता है 16 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसलिए जो छायांकित भाग है, जो येलो कलर में, पीले रंग में हमने दर्शाया है, उस भाग का क्षेत्रफल होगा 16 सेंटीमीटर स्क्वायर।